Assam में बहुत सारे चीज़ बनाए हैं और आ, मतलब नंबर वन नंबर वन चीज़ बना रहा है अभी तक, बहुत अच्छा लग रहा है। और ऊपर से इंडिया लॉन्गेस्ट रोपवे भी बन रहा है, आ, हाल ही में कंप्लीट होने वाला ही है। और एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, वो कंप्लीट अभी तक हुआ नहीं है मगर कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो पूरा देख लीजिएगा क्योंकि पूरा नहीं देखने से आपको मालूम नहीं चलेगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, कहाँ तक जाऊँगा और क्या दिखाऊंगा आपको। हेलो गाइस, हाय, मैं हूं D zinky Nath और आप देख रहे हैं the adventure club Guwahati. Video शुरू करने से पहले मैं आपको ये रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और राइट हैंड साइड में जो बेल का आइकॉन है इसको भी प्रेस करके थोड़ा पुण्य कमा लीजिए और हमें भी पुण्य कमाने का मौका जरूर दीजिए। तथास्तु।
ये है मेन खानापाड़ा और खानापाड़ा से ज़्यादा दूर नहीं है, चलिए देखते हैं कितना दूर है। मैं तो नारंगी से आता हूँ, तो नारंगी से आने से आपको पहले खानापाड़ा मिलेगा, उसके बाद जोराबाट मिलेगा और उसके बाद सोनापुर। बस और ज़्यादा दूर नहीं है। ये जो आप ब्रिज देख रहे हैं सोनापुर क्रॉस करने के बाद ये एक ऊपर से ट्रेन लाइन गया हुआ है, ये भी ट्रेन लाइन का ही है ब्रिज जो फ्लाईओवर है, उसका नीचे से एन एच थर्टी सेवन गया हुआ है। बस उसको क्रॉस करके ही आपको वो हम जिस जगह जाएंगे वहाँ वो मिल जाएगा। तो ये है मेन चामोता टाउन और यहाँ से लेना पड़ेगा हमको लेफ्ट। पहले तो रास्ता बहुत ही अच्छा था शायद, उसके बाद अभी इतना ज़्यादा ख़राब हो गया कि आप बाइक चलाने से भी प्रॉब्लम हो जाता है। बहुत गड्ढा है यहाँ पे, नीड टू रिनोवेट।
तो मैं जो जगह में आना चाहता था मैं आपको दिखाऊंगा ज़रूर। सबसे पहले ये तो बहुत खूबसूरत जगह है और बहुत बढ़िया टनल बनाया है और आप लोग ज़रूर देखिए, दिल खुश हो जाएगा। ये पहले तो एक पहाड़ था, पहाड़ के बीच से जो टनल बनाया है वो कंक्रीट से बनाया है, बहुत ही बढ़िया। तो आपको दिखाते हैं, चलिए।
अंदर में जाने से अंधेरा तो ज़्यादा मिलेगा ही, मैं आपको दिखाता हूँ, फिर भी जितना दूर हो सके मैं आपको लेके जाऊंगा। यहाँ पे काफ़ी अंधेरा है, शायद आपको दिखाई नहीं देगा। अभी तो पूरा ट्रेन जो है अभी तक चालू नहीं किया है, काम कंप्लीट नहीं हुआ है। और यहाँ पे आपका एक रेस्ट रूम भी दिया गया है ताकि अगर ट्रेन आए तो यहाँ पे छुप सके। आप लोग भरोसा नहीं करेंगे, ये है हम लोग का इंडियन पीपल्स, इंडियन सिटीजन। ये बियर की बोतलें रखी हुई है यहाँ पे। ये बहुत ही ख़राब काम कर कर रहे हैं, ऐसा मत करो यार। हाँ, और ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे क्योंकि आपको अच्छी तरह से दिखाई भी नहीं देगा। और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, एक्चुअली यहाँ पे जो मैं जितना भी टनल देखा हूँ, ज़्यादा टनल नहीं देखा है, बाहर में मैक्सिमम देखा था। वहाँ पे ट्रेन जाने के बाद आप खड़े भी नहीं रह सकते हैं, इतना भी कम जगह है। और यहाँ पे बहुत सारे, काफ़ी सारे जगह दिया है, और जो कि बहुत ही बहुत ही अच्छा है। अगर कोई ट्रेन गुजरेगा ना तो यहाँ पे आदमी बच सकता है। मान लीजिए कोई आदमी देखने के लिए आया या कुछ काम के लिए यही रोड से गया, यही टनल के अंदर से जाता है, तो इमीडिएटली अगर कोई एक ट्रेन आता है उनको मालूम नहीं चलेगा। अगर मालूम चलता है तो वो भाग सकेगा, मगर इतना दूर बहुत डिस्टेंस है ये टनल का, अगर वो भाग नहीं पाएगा तो काम सेटअप हो जाएगा। मगर यहाँ पे बचने का चांसेस बहुत है क्योंकि वहाँ पे रेस्ट रूम शायद और भी आगे में दिया गया हुआ है, और यहाँ पे काफ़ी सारा जग, काफ़ी सारे जगह भी छोड़ा गया है। ट्रेन जाएगा यहाँ से कम से कम यहाँ तक ट्रेन का आ सकता है, आप पूरा चिपक के यहाँ तक आप आ सकते हैं। ये एक पहाड़ है, पहाड़ के बीच से एक होल करके ये टनल बनाया है और काफ़ी मेहनत लगा होगा।
आप लोग इसको देखने के लिए ज़रूर आ जाइए। ट्रेन आने से पहले आने से अच्छा होगा, क्योंकि आप अंदर भी, भी जा सकते हैं, मगर ट्रेन जब स्टार्ट करेगा यहाँ पे आने के लिए तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। और इसका जो एड्रेस है मैं आपको अभी बोल देता हूँ, फिर भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर मैं पूरा डिटेल्स दे दूंगा कि कहाँ पे है ये। ये एक्चुअली गुवाहाटी से कम से कम पच्चीस twenty five to thirty kilometres आने के बाद, सोनापुर क्रॉस करने के बाद आपको चामोता बोल के एक जगह मिलेगा और वो चामोता से आपको लालमाटी की तरफ आना पड़ेगा। अगर गुवाहाटी से आते हैं आपको लेफ्ट हैंड साइड से आपको आना पड़ेगा। और यहाँ पे सबसे बड़ा एक स्टार सीमेंट का फैक्ट्री है, तो आप लोग आ सकते हैं इसी रोड से, वो है स्टार सीमेंट। मुझे एक चीज़ याद आया, जो बेयर ग्रिल है वो एक बार एक जंगल में गया था, मालूम नहीं कहाँ पे गया था वो याद नहीं है। उनको भी एक टनल मिला था और वो देखने के लिए गया कि कितना दूर है या फिर क्रॉस करने के लिए गया होगा उसी रोड से। उसके बाद जो है अनफॉर्चुनेटली तब एक ट्रेन आ गया। अनफॉर्चुनेटली बोल सकते हैं और फॉर्चुनेट भी बोल सकते हैं। वो अगर भाग के वहाँ से नहीं निकलता ना तो वो वहाँ पे उनका मौत हो सकती थी। और वो बहुत तेज़ भागा, उनके साथ पूरा टीम था, कैमरा कैमरामैन था और कोई कोई साउंड का आदमी था। वो लोग भी दौड़ के टनल से जस्ट जंप करके बाहर निकला और उसके बाद जो है ट्रेन क्रॉस करके चला गया। वो बहुत डरावनी थी, इसलिए मैं बेयर ग्रिल को बहुत सैल्यूट करता हूँ। वो बहुत ही हिम्मत वाला इंसान है, शायद ऐसा आदमी बहुत कम मिलता है। और उसी ट्रेन से वो शहर की तरफ निकल गया। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर बोलिए। आप लोग मेरी वीडियो देखते रहते हैं, मगर मुझे दुख ये होता है कि आप लोग वीडियो देख के सब्सक्राइब नहीं करते हैं और ऊपर से आप लाइक भी नहीं करते हैं। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और कुछ भी करिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। टिल then Tata, जय हिंद, वंदे मातरम एंड जय आय असम। Bye bye.